तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका ग्रीन स्किल से 1 मार्क्स के सारे क्वेश्चंस तो सॉल्व होंगे ही, साथ ही साथ 2 मार्क्स के जितने भी कंसेप्ट्स होते हैं सारे कंसेप्ट्स भी आपके क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल पूरा देखिएगा। यहाँ पर मैं आपको 1 मार्क्स के सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को सॉल्व कराऊंगा, साथ ही साथ 2 मार्क्स के क्वेश्चंस में जितने कंसेप्ट्स होते हैं सभी कुछ आपका यहीं पे सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे 2 मार्क्स के एक सेपरेट वीडियो भी आएगा, लेकिन उससे पहले आपको 1 मार्क्स में जो भी कंसेप्ट्स है उसको बिल्कुल क्लियर कर लीजिए ताकि 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन भी आपसे इजीली बन जाएंगे। तो चलिए अब आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर आपको पढ़ना है पार्ट ए Employability Skills में, जो कि यूनिट नंबर 5 है ग्रीन स्किल्स। यहाँ पर हम लोग 1 मार्क्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे चलिए हम लोग सबसे पहले क्वेश्चंस पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है what is sustainable development. Sustainable development क्या होता है? देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट का बेसिकली मतलब क्या होता है कि हम प्रेजेंट के जो नीड है उस नीड को तो फुलफिल करें, साथ ही साथ हम फ्यूचर के बारे में भी सोचें कि फ्यूचर वाले जनरेशन को जो हमें सामान मिल रहा है, जो रिसोर्सेज मिल रहा है, उन लोगों को भी ये चीज़ मिले। तो ये सोच हमारा रहेगा, उसे ही कहते हैं हम sustainable development. Basically sustainable development में हम लोग ये जो सोच होता है कि without comprise, compromising the capacity of the future generation, हम लोग ये चीज़ कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं कि फ्यूचर जनरेशन को ये चीज़ नहीं मिलेगा। मान के चलिए पेट्रोल है तो उस तरह से यूज़ करेंगे कि फ्यूचर जनरेशन को भी मिले, तो उसको कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। दूसरा है guaranteeing the balance between economic growth. हम लोग इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में बैलेंस्ड रहते हैं कि सभी कोई को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले और सभी कोई को जो फैसिलिटीज़ है, रिसोर्सेज है, सबको मिल सके। ठीक है, ये चीज़ हमारा सोच होता है। Care for the environment and social wellbeing, हमारा ये भी सोच होता है कि इन्वायरमेंट का केयर कर सके और सोशल लाइफ में भी लोगों को अच्छे तरह से लाइफ जी सके, सभी लोग एक तरह से अच्छा लाइफ स्टैंडर्ड दे, देख सके। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली सस्टेनेबल डेवलपमेंट का 3 चीज़ होता है गोल्स। तो ये तीनों चीज़ आपको 2 मार्क्स के क्वेश्चन में भी आ जाएंगे आपको काम, और ये 1 मार्क्स में हो जाएगा all the above right answer. ठीक है, नेक्स्ट है what are the major problems related to sustainable development. अब मेजर प्रॉब्लम्स क्या क्या होता है? देखिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो उसके सामने है फूड का, कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रहा है फूड का नीड बढ़ रहा है, फूड का नीड बढ़ रहा है तो हमको क्या हो रहा है, खेत के ज़रूरत पड़ रहा है, खेत के लिए हमको पेड़ काटना पड़ रहा है, तो पेड़ काटेंगे तो फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा कैसे? बात समझ गए। दूसरा है पानी की ज़रूरत, पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से पानी वेस्टेज हो रहा है, तो जो पीने का पानी है वो कम हो रहा है, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में ये भी प्रॉब्लम है। फ्यूल, जिस तरह से हम लोग फ्यूल को यूज़ कर रहे हैं, पेट्रोल को यूज़ कर रहे हैं, डीजल को यूज़ कर रहे हैं, आने वाले जनरेशन को ये पेट्रोल डीजल कैसे मिलेगा, इस चीज़ को हम लोग को सोचना होगा। तो all the above right answer हो जाएगा। ये यहाँ पर जो तीनों है ये मेजर प्रॉब्लम्स है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। ठीक है, तो इसको अगर आपको 2 मार्क्स में आता है तो इसको डिफाइन करके थोड़ा सा लिख सकते हैं जो मैंने आपको अभी समझाया। नेक्स्ट है when was the first time you heard of sustainable development. Sustainable development जो वर्ड है वो भाई सबसे पहले कब आया? सबसे पहले ये वर्ड कब आया था? ये ब्रंडलैंड कमीशन रिपोर्ट में आया, ठीक है। ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट में सबसे पहले ये वर्ड को यूज़ किया गया था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट नाम का भी कोई चीज़ है जहाँ पर हम लोग अभी का जनरेशन यूज़ करेगा, साथ में फ्यूचर जनरेशन के लिए भी हम लोग सामान बचा के रखेंगे। नेक्स्ट है, which of the following is not a goal for sustainable development that will be met by 2030। कौन सा गोल नहीं है, क्या पूछ रहा है, कौन सा गोल नहीं है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। तो बेसिकली यहाँ पे जो, अ, गोल क्या नहीं है, स्पेस रिसर्च। भाई स्पेस रिसर्च बिल्कुल अलग टॉपिक हो गया है, इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट से लिंक मत करिएगा। बात समझिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का बेसिक मतलब ये है कि प्रेजेंट में हम लोग अच्छे से यूज़ करें, साथ ही में फ्यूचर जनरेशन को भी सारी फैसिलिटी मिले, बस ये सोच रहना चाहिए। तो यहाँ पे स्पेस रिसर्च नहीं आता है, ठीक है। तो राइट आंसर तो हो जाएगा स्पेस रिसर्च। क्या क्या आता है, तो जेंडर इक्वालिटी हमारा सोच होता है, good health and well being सोच होता है, जीरो हंगर हमारा सोच होता है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से जब देखेंगे तो राइट आंसर तो सी हो गया। हम लोग स्पेस रिसर्च के बारे में नहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में देखते हैं। नेक्स्ट है what are the sustainable development goals. क्या क्या गोल्स है भाई, पिछले क्वेश्चन में देखे होंगे कि कुछ टॉपिक्स आपको समझ में आएगा तो गोल्स भी वही हो जाएंगे। बेसिकली दोस्तों इस चैप्टर में कुछ पढ़ना नहीं है, बहुत छोटा टॉपिक है, थोड़ा बहुत चीज़ पढ़ना है तो उसके लिए बिल्कुल परेशान मत होइए, वीडियो देखिए कंप्लीट हो जाएगा। फिफ्थ में देखिए what are the sustainable development goals, क्या क्या होता है गोल्स। तो यहाँ पे गोल्स हो जाएगा एंड पॉवर्टी, भाई ये गरीबी को कम करो, अपने प्लानट को प्रोटेक्ट करो। दूसरा all people enjoy peace and prosperity, तो ये तीनों उसका गोल है। बताए थे अभी आपको नो हंगर पॉलिसी है जो मतलब कि लोग भूखे नहीं रहे, पॉवर्टी कम करे, हम अपने प्लानट को प्रोटेक्ट कर सके, सभी को इक्वल एक तरह से अपॉर्चुनिटी मिले, इंजॉय कर सके अच्छा लाइफ, तो ये सब चीज़ सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल्स है। तो all the above right answer हो जाएगा। The sustainable development goals S D Gs were launched at the, अब बताइए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है वो लॉन्च कहाँ पर किया गया था? तो ये लॉन्च हुआ था न्यूयॉर्क में, ठीक है, याद रखिएगा ये लॉन्च हुआ था न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट है how many goals are launched in S D Gs New York. New York में जो, अ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल्स हुआ था उसमें कितने गोल्स थे, ठीक है। बुक में अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो खैर बुक तो बहुत कम ही बच्चे पढ़े होंगे तो इसलिए सवाल ही नहीं है, तो बुक अगर नहीं भी पढ़े तो कोई दिक्कत नहीं है। सेवन इसका याद रखिएगा आंसर ये हो जाएगा सेवनटीन गोल्स। भाई ये कब का बात कर रहा है, ये बात कर रहा है टू थाउजेंड फिफ्टीन में इसका मीटिंग हुआ था, ठीक है। ये टू थाउजेंड फिफ्टीन में कहाँ पर हुआ था, न्यूयॉर्क में। तो एग्जाम में हो सकता है पूछ दे, टू थाउजेंड फिफ्टीन याद रखिएगा। सेवनटीन गोल्स थे, न्यूयॉर्क में हुआ था। तीन टॉपिक समझ में आ गया, न्यूयॉर्क two thousand fifteen, seventeen goals. Next है what are the deadlines given to countries to achieve the sustainable development target. भाई डेडलाइंस कब है, देखिए पिछला क्वेश्चन में आपको यहाँ पर देखे थे कि डेडलाइन क्या है टू थाउजेंड थर्टी। तो जब क्वेश्चंस देखते हैं तो बिल्कुल ध्या-, ध्यान से देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आती जाएगी। तो एट का राइट आंसर हो जाएगा टू थाउजेंड थर्टी, ठीक है।
नेक्स्ट है which organisation has made the sustainable development goals. अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स तो न्यूयॉर्क में 2015 में आया था, सत्रह गो सेवनटीन उसका ये था, क्या बोलते हैं, अ, गोल्स। लेकिन भाई बनाया कौन, कौन बनाया? तो ये बनाया था यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है, याद रखिएगा United, sorry United Nations, United Nations इसको बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट है sustainable development includes, sustainable development में क्या क्या आता है? तो यहाँ पर सबसे पहले तो आता है reducing excessive use of resources and enhancing the resource conservation. जो एक्स्ट्रा यूज़ कर रहे हैं हम लोग, बर्बाद कर रहे हैं रिसोर्स को, उसको कम करना है और रिसोर्स को कंजर्वेट करना, बचाना है। दूसरा, रिसाइकलिंग पर ध्यान दिया जा रहा है, रीयूज़ पे ध्यान दे रहा है वेस्ट मटेरियल का, ताकि हम कम से कम रिसोर्स को यूज़ कर सकें। तीसरा, scientific management of renewable resources, specially bio resources. अब यहाँ पे क्या है कि जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, इस सबको हम लोग मैनेज करने का सीख रहे हैं कि किस तरह से हम लोग, अ, सोलर एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं, विंड एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे एनर्जी को हम लोग यूज़ करने का सीख रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। तो ये तीन चीज़ आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो हो जाएगा ऑल the above. 2 marks के क्वेश्चन में आते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। Next, increasing population and development has led to the increase in consumption of. अब जहाँ पॉपुलेशन बढ़ेगा वहाँ क्या बढ़ेगा? पॉपुलेशन बढ़ेगा वहाँ भाई कि खाने का ज़रूरत बढ़ेगा, वहाँ एनर्जी बढ़ेगा, एनर्जी इन द सेंस वहाँ पर लोगों को बिजली का ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगा, पेट्रोल का ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगा, फ्यूल का ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगा, वाटर का ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगा। तो जहाँ पर पॉपुलेशन बढ़ेगा वहाँ पे सभी कुछ बढ़ेगा। आगे देखिए, it is created by the decomposition of buried dead animals and plants in lakes and oceans. It is found in oil wells above the oil. Vehicles are powered by compressed. अब बोल रहा है कि जो डेड एनिमल्स और प्लांट्स हैं, ये सब लेक्स ओशियंस ये सब में क्या होता है, जो बहुत सालों साल मर जाते हैं, जो मतलब बहुत पहले का बात बता रहा है ये, उस समय जो डेड एनिमल्स थे उसके जो डिकम्पोज होने से जो बना वो क्या बना, जो कि ऑयल वेल्स में ऑयल के ऊपर होता है। तो यहाँ तो बता दिया कि ऑयल के ऊपर, तो ऑयल के बारे में बात नहीं कर रहा है। और यहाँ क्या बोला, कंप्रेस्ड करके, तो क्या हो जाएगा सी एन जी, क्या होते हैं इसे, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इसका नाम क्या है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। आजकल गाड़ी चल रहा है ना इसका, सी एन जी वाले सारी गाड़ी आ चुके हैं, देखते हैं अब ऑटो चलता है, कार वार सब तो चलने लगा सी एन जी पे। नेक्स्ट देखिए, dash emissions into the atmosphere from burning oil. अब ऑयल जो आप जला रहे हैं, जो, अ, स्कूटी बाइक कार में जो आप पेट्रोल जला रहे हैं, उस पेट्रोल से क्या निकल रहा है, किस चीज़ का पॉल्यूशन हो रहा है, सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन क्या हो रहा है यहाँ पे, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड राइट आंसर हो जाएगा।
How can we become responsible about our own environment. हम लोग अपने इन्वायरमेंट पर रिस्पॉन्सिबल कैसे हो सकते हैं, किस तरह से हम अपने इन्वायरमेंट को बचा सकते हैं, बेसिकली क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो सबसे पहले तो रीयूज़ करेंगे हम लोग पेपर को, ग्लास को, प्लास्टिक को, वाटर को। अब भाई हम उतने बड़े तो हैं नहीं कि यहाँ पर कोई बड़ा बड़ा प्लांट लगा करके रिसाइकल करने लग जाए। तो बेसिकली आपको वही आंसर बताना है कि आप क्या कर सकते हैं छोटे लेवल पे। तो हम क्या कर सकते हैं छोटे लेवल पे, पेपर को रीयूज़ कर सकते हैं, ग्लास को, प्लास्टिक को, वाटर को। साथ ही साथ हम लोग क्लोथ बैग को मार्केट में ले जाएंगे ताकि हम प्लास्टिक को कम यूज़ कर सकें। लास्ट में क्या है, डोनेट करेंगे सामान को, ताकि जैसे कि कपड़ा हो गया, बुक हो गया, फर्नीचर हो गया, ताकि इसके कारण ज़्यादा वेस्ट ना हो, ठीक है। सभी को नया नया खरीदेंगे तो वेस्ट तो ज़्यादा होगा, तो बेसिकली हम लोग डोनेट भी करेंगे, ठीक है। तो all the above right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, dash is leading to soil erosion and making land dry and unusable for cultivation. अब बोल रहा है कि क्या है जो सॉइल इरोजन को बढ़ा रहा है और लैंड को ड्राई बना रहा है, अनयूजेबल बना रहा है, ठीक है, क्या है। तो 15 का राइट आंसर हो जाएगा कटिंग ट्रीज। पेड़ कटता है तो सॉइल इरोजन बढ़ता है। सॉइल इरोजन क्या होता है, पेड़ का जो जड़ होता है वो मिट्टी को पकड़ के रखता है। अब पेड़ काट देंगे तो ये मिट्टी को पकड़ नहीं पाएगा, तो मिट्टी क्या होगा, इधर उधर भाग जाएगा, उसे कहेंगे हम लोग सॉइल इरोजन। तो क्या हो जाएगा, कटिंग ट्रीज, राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, which of the following sources of energy is from a renewable resource. Renewable source, renewable source का मतलब क्या होता है, जिसको हम लोग दोबारा बना सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा सोलर एनर्जी। देखिए रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल में डाउट बिल्कुल मत रखिएगा। रिन्यूएबल, रीन्यू, क्या बोल रहा है, रीन्यू, इसका मतलब क्या, दोबारा कर सकते हैं। सोलर एनर्जी को दोबारा यूज़ कर सकते हैं, विंड एनर्जी को दोबारा यूज़ कर सकते हैं, कभी ख़त्म नहीं होगा ज़िंदगी में। लेकिन पेट्रोल तो ख़त्म हो जाएगा, कोल ख़त्म हो जाएगा, वुड ख़त्म हो सकता है। तो ये क्या हो जाएगा, रिन्यूएबल रिसोर्स में क्या हो जाएगा, solar energy, right answer. Next है, choose the option which is not sustainable development goal according to the United Nation. कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नहीं है? तो 17 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, पॉपुलेशन। भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वाले को पॉपुलेशन से कोई फर्क नहीं पड़ता है, पॉपुलेशन बढ़े घटे, उसको बेसिकली पॉपुलेशन की ज़रूरत पे फोकस करना है कि उसकी ज़रूरत को किस तरह से मैनेज करे, ठीक है। तो उनका बेसिकली उनका काम क्या है कि क्लीन वाटर सैनिटेशन प्रोवाइड कर सके, जेंडर इक्वालिटी कर सके, रिड्यूस इनइक्वालिटी ख़त्म करे, जो लोगों में असमानता है उसको पॉपुलेशन से मतलब नहीं, पॉपुलेशन को फैसिलिटी देने से मतलब है। बात समझ गए? तो ये हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, which of the following activities help to conserve the environment. कौन सा एक्टिविटी हम लोग को इन्वायरमेंट को बचाने में काम आता है? तो इन्वायरमेंट को बचाने के लिए देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग का आजकल बहुत क्रेज़ चल रहा है, मतलब कि जो हम लोग फर्टिलाइजर्स यूज़ करेंगे वो हम लोग मैन्योर यूज़ करेंगे, जो कि गाय के गोबर से हो या फिर जो इस तरह से जो कि नेचुरल हो। तो ये ऑर्गेनिक फार्मिंग हो गया, वर्मी कंपोस्टिंग हो गया और रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये सारे चीज़ें पे हम लोग ध्यान दे रहे हैं। किस चीज़ के लिए? इन्वायरमेंट को बचाने के लिए। तो all the above right answer हो जाएगा। Next, which of the following is are the result of exploiting of our nature. हम अपने नेचर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, उसको अंधाधुंध यूज़ कर रहे हैं, तो उसका रिजल्ट क्या होगा? तो उसका रिजल्ट क्या होगा? Scarcity of clean water and to drink, scarcity of pure air to breathe और डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर। भाई हम लोग नेचर को इस तरह से बर्बाद करेंगे, एक्सप्लॉइट करेंगे तो ये तीनों प्रॉब्लम तो आएगा ही। पानी का कमी होगा पीने वाला, साफ हवा नहीं मिलेगा और ओजोन लेयर डिप्लीट करने की वजह से क्या हो रहा है, गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो right answer all the above. दो मार्क्स वाले में आएंगे तो भी लिख दीजिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों होमवर्क है, होमवर्क का क्वेश्चन पूछा गया है, write the full form of four R. बहुत जगह आप देखे होंगे थ्री आर बोला जाता है, बहुत जगह फोर आर बोला जाता है। तो इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सभी बच्चे इसका राइट आंसर जरूर बताइएगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर वीडियो पसंद आएगा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। बहुत मेहनत से दोस्तों वीडियो बनाते हैं और कंटेंट प्रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है कि आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट दे सके। आज के इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही अच्छे से हम लोगों ने सीखा कि किस तरह से ग्रीन स्किल्स का शॉर्ट आंसर क्वेश्चन को बनाएंगे। वन मार्क्स टू मार्क्स दोनों एक तरह से कवर हो गया। फिर भी दो मार्क्स वाले एक स्पेशल वीडियो आएगा, उसको भी जरूर जरूर देखिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। दोस्तों हमारा मोटो है learn simple learn easy, simplest और ईजीएस्ट वे में समझाने की कोशिश करते हैं। और वेबसाइट है crack my C B S E dot com. तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you and have a nice day.